हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो, एक नए laptop के साथ। जी हाँ, आज हम लेके आए हैं lenovo का ideapad Slim 5 laptop। जी हाँ, ये i five twelve generation processor के साथ है, ट्वेल्व जनरेशन में भी एच प्रोसेसर है, सोलह GB RAM, one TB S S D के साथ। वन टीबी एस एस डी को देख के तो अब ऐसा लगने लगा है कि अब कंपनीज ने मन बना लिया है कि हम वन टीबी एस एस डी के साथ ही laptop को लॉन्च करेंगे। जी हाँ, देखिए 512 स्टोरेज पे थोड़ी सी हम ये कह सकते हैं कि आज की डेट में बच्चों को लेक्चर रिकॉर्ड करने होते हैं तो उसमें थोड़ी सी कम रह जाती है। तो इसलिए अभी जैसे हमने पीछे भी देखा था, dell ने, hp ने, दोनों कंपनीज ने वन टीबी एस एस डी के साथ laptop लॉन्च किया था। lenovo ने भी अपना आई फाइव laptop सोलह और वन टीबी के साथ लॉन्च कर दिया है। आज हम इसके बारे में देखेंगे क्या-क्या इंफॉर्मेशन, क्या-क्या प्रोडक्ट्स में क्या-क्या पार्ट्स lenovo ने दिए हैं। जी हाँ, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको ये कह दूं, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। आगे भी हम ऐसे धमाकेदार वीडियोस आपके लिए लेके आते रहेंगे और हर laptop का बैक पैनल भी आपको ओपन करके दिखाते रहेंगे। और मैं आपको इस बात की भी इंफॉर्मेशन दे दूं, ये laptop हमें प्रोवाइड कराया है lenovo ने, किस पार्टनर के थ्रू प्रोवाइड कराया है, ये दिल्ली के अंदर करोल बाग में lenovo एक्सक्लूसिव स्टोर है केपीएनजी टेक्नोलॉजीज, उस पार्टनर के थ्रू हमें ये laptop प्रोवाइड कराया गया है। इस laptop की unboxing के बाद ये lenovo को वापसी चला जाएगा, क्योंकि काफी व्यूअर्स की ये इच्छा रहती थी कि आप लैपटॉप्स का करते क्या हैं, ये laptop सेल नहीं होते, ये कंपनी में वापस चले जाते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और करते हैं laptop को अनबॉक्स। तो दोस्तों laptop हमने ओपन कर लिया है। एज यूजुअल पावर कोड आती है laptop के साथ, जैसे हर laptop के साथ एक प्रीमियम पावर कोड आपको मिलती है। एडेप्टर, एडेप्टर की बात करेंगे, बड़ा स्लीक एडेप्टर आपको इसमें lenovo ने दिया है। 65 वाट का एडेप्टर है जो, लेकिन इसकी जो सबसे मेन बात है वो है टाइप सी। जी हाँ, हमने पहले भी जो अनबॉक्स किए थे laptop वन टीबी वाले, उनमें टाइप सी एडेप्टर नहीं मिला था, इसके अंदर आपको टाइप सी एडेप्टर मिलता है। तो दोस्तों अब देखते हैं हम laptop, सिल्वर कलर का laptop है। देखिए अगर हम कंपनी की तरफ से कहेंगे तो ये क्लाउड ग्रे कलर है, अदरवाइज हम अपनी आम भाषा में इसको सिल्वर कलर कहते हैं। देखिए अगर मैं स्लिम की बात करूंगा तो अप्रॉक्सीमेटली 1.46 केजी का ये laptop है। बहुत ही स्लिम laptop है। मोस्टली 1.4 केजी से नीचे जब आता है laptop तो वो 13 इंचेस में आता है, ये 14 इंचेस के अंदर 1.46 केजी। अगर मैं स्लिम की बात करूँगा तो आप स्लिम भी देखिए, काफ़ी स्लिम laptop है। इसकी आप बैक साइड देखिए क्या फिनिशिंग है इसकी, प्रॉपर फिनिशिंग। अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूंगा तो परफेक्ट बिल्ड क्वालिटी lenovo ने अपने इस laptop में आपको दी है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एक हाथ से ओपन होता है या नहीं है। ये एक हाथ से laptop ओपन हो गया है, एक हाथ से हमने ओपन कर लिया laptop. laptop को बूटअप करते हैं, ऑन करते ही जैसे कि आपको पता है laptop, lenovo laptop का जब भी हम लीड ओपन करते हैं तो पावर ऑन हो जाती है। पावर ऑन हो गई है, इसको हम बूटअप कर लेते हैं। फर्स्ट टाइम बूटअप है, 10 मिनट का समय लगेगा। इतने में हम इसके पोर्ट्स देखते हैं, फिर इसकी कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे, उसके बाद laptop का बैक पैनल ओपन करेंगे। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ बने रहिएगा। इस laptop में बाकी लैपटॉप्स के साथ कुछ डिफरेंट भी है, वो हम बताएँगे आपको कॉन्फ़िगरेशन देखने के बाद। अगर हम पोर्ट्स की बात करें तो laptop के लेफ्ट साइड में आपको तीन पोर्ट्स दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से दो पोर्ट जो है वो है यूएसबी 3.2 और एक आपको मिलता है माइक्रो एसडी कार्ड रीडर। जो दो पोर्ट हैं उनमें से एक पोर्ट हमेशा यूएसबी का जो है वो है ऑलवेज ऑन रहेगा, जिसमें पावर ऑलवेज ऑन रहती है। और अगर हम बात करें राइट साइड में तो lenovo ने इस laptop में चार पोर्ट्स दिए हैं। जो सबसे पहला है टाइप सी laptop, हमने आपको बताया चार्जिंग के लिए आपको lenovo ने टाइप सी का अडेप्टर दिया है, यहाँ से आप टाइप सी से laptop चार्ज कर सकते हैं। फिर आपको मिलता है 1.4 HDMI आपके प्रोजेक्टर के लिए, आपको एलईडी कनेक्ट करने के लिए। एक आपको टाइप सी और मिलता है जिससे आप डाटा ट्रांसफर या बाकी टाइप सी के जो कोई भी प्रोडक्ट्स है उसको कनेक्ट करने के लिए। साथ में आपको मिलता है 3.5 mm का ऑडियो जैक, जिससे आप हेडफोन और माइक्रोफोन कनेक्ट कर सकते हैं।
चलिए दोस्तों देखते हैं lenovo ने इसमें क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन दी है। सबसे पहले बात करेंगे प्रोसेसर की। थर्टीन जनरेशन का प्रोसेसर है i five one three four two zero H. देखिए स्लिम लैपटॉप्स के अंदर बहुत कम देखने को मिलता है। एक एनवी laptop आता है hp का, जिसमें आपको एच प्रोसेसर मिलता है। इसमें भी आपको एच प्रोसेसर lenovo ने दिया है, जो कि यू प्रोसेसर से काफी बेटर होता है। अगर बेस स्पीड की बात करेंगे तो 2.1 गीगाहर्ट्ज है, लेकिन टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के साथ ये बूस्ट अप होके जाता है 4.6 गीगाहर्ट्ज तक। इसके अंदर आपको 8 कोर मिलते हैं, जिसमें से 4 परफॉर्मेंस कोर है, 4 एफिशिएंट कोर है। जो परफॉर्मेंस कोर है 4, उन्हीं को आप कह सकते हैं कि टर्बो बूस्ट होके वो 4.6 गीगाहर्ट्ज तक जाएगा। अदरवाइज जो 4 एफिशिएंट कोर हैं वो आपके 3.4 गीगाहर्ट्ज तक ही जाते हैं। मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी उनकी 3.4 गीगाहर्ट्ज ही है। लॉजिकल प्रोसेसर आपको 12 मिलते हैं और एल थ्री कैशे आपको इसमें मिलती है 12 एमबी की। देखिए प्रोसेसर की बात करूंगा तो प्रोसेसर इसमें बेस्ट है, अगर मैं ये कहूं आई फाइव थर्टीन जनरेशन एच प्रोसेसर के साथ। रैम की बात करते हैं, सोलह जीबी की रैम है, L P D D R five RAM है 5200 मेगाहर्ट्ज की। ये भी अभी इस laptop की कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से हाईएस्ट मैं ये कह सकता हूं, हाईएस्ट है। एसएसडी की बात करेंगे वो भी आपको इसमें वन टीबी की मिलती है, जिसकी कैपेसिटी आपको nine four nine five four GB working मिलती है। देखिए अभी तक अगर हमने कॉन्फ़िगरेशन देखी, जो हमने प्रोसेसर देखा वो भी एच प्रोसेसर थर्टीन जनरेशन में कमी नहीं थी, सोलह जीबी की रैम, L P D D R five, हमने वन टीबी एस एस डी देखी। मुझे इस laptop में कहीं कमी कोई दिखाई नहीं देती। अगर आप बात करेंगे ग्राफिक्स की तो Intel यूएचडी ग्राफिक्स आपको इसमें मिलते हैं। शेयर्ड जीपीयू है 7.9 जीबी, Intel का प्रोसेसर है, इसमें ग्राफिक्स की अपनी कोई मेमोरी नहीं होती है। अगर मैं इसमें वाईफाई की बात करूंगा तो इसमें वाईफाई सिक्स है और ब्लूटूथ 5.1।
ये कॉन्फ़िगरेशन की वॉइस अभी जो आप सुन रहे थे वो हमने इसी laptop के माइक से रिकॉर्ड करी थी, सिर्फ आपको ये बताने के लिए कि इस laptop के माइक की क्वालिटी कैसी है। Lenovo IdeaPad Slim 5 के अंदर आपको जो lenovo स्क्रीन देता है 14 इंचेस की WUXGA 1920 बाई 1200 की आपको इसमें स्क्रीन मिलती है। OLED स्क्रीन है 400 nits के साथ, ग्लोसी लुक में आपकी स्क्रीन आती है। अगर मैं आपकी बात करूं आरजीबी की, 100% इसका आरजीबी आपको मिलता है। TUV low blue light display है। अगर मैं बात करूं इसके कैमरे की, फुल एच डी 1080p with IR camera आपको इसके साथ मिलता है, प्राइवेसी शटर के साथ, और TOF सेंसर आपको इसके कैमरे में मिलते हैं। तो दोस्तों समय आ गया laptop को ओपन करने का। laptop का बैक पैनल ओपन करते हैं। ये देखिए laptop हमारा ओपन हो गया है। तो देखिए इसके पार्ट्स देखते हैं। सबसे पहले जो हम देखते हैं वो हम देखेंगे इसका प्रोसेसर। जो इसका कवर करा हुआ है, ये बहुत बड़ा फैन दे रखा है, यहाँ प्रोसेसर लगा हुआ है जो हीट सिंक के थ्रू कनेक्टेड है फैन के साथ। काफ़ी बड़ा फैन है, एच प्रोसेसर है, मोस्टली दो फैन आते हैं लेकिन एक फैन इसमें आपको मिलता है और काफ़ी बड़ा फैन है, काफ़ी हैवी फैन है। इसका कवर हटा के देखते हैं, यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे आपको दिखाई देगी S S D one T B की जो इसमें लगी हुई है। आप अपग्रेड नहीं कर पाएंगे, करना चाहें तो कोई फ़ायदा नहीं है, वन टी बी ऑलरेडी आपको इसमें मिलती है। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे लगा हुआ है वाईफाई कार्ड। जी हाँ, laptop का वाईफाई कार्ड आपको यहाँ पे मिलता है। अब हम देखते हैं रैम। ये जो आपको कवर दिखाई दे रहा है इसके नीचे आपको रैम है, चिप लगी हुई है, बेसिकली अपग्रेड नहीं हो सकती, सोल्डर्ड रैम है जो आपको इस कवर के नीचे मिलती है, तो इसको आप अपग्रेड कर ही नहीं सकते। ये देखिए, ये जो दिख रही है ये है बैटरी जो 56.6 वर्क आवर्स के साथ आपको मिलती है। ये आपको दिखाई दे रहे हैं दो स्पीकर्स जो इस laptop में lenovo ने दिए हैं। तो दोस्तों आज हमने अनबॉक्स किया Lenovo IdeaPad Slim 5 laptop 14 इंची में, जो i5 12 जनरेशन में, 12 जनरेशन है ये मैं सोचूंगा इसमें यू प्रोसेसर नहीं है, जैसे कि हमने देखा इसमें एच प्रोसेसर है जो काफ़ी हैवी प्रोसेसर होता है, जो मोस्टली गेमिंग लैपटॉप्स के अंदर ही यूज होता है। सोलह जीबी रैम है, वन टी बी एस एस डी है। और जो इस laptop की जो सबसे खास बात है, जो बाकी और laptop से, बाकी कंपनी के laptop से इसको अलग करती है, वो है इसकी स्क्रीन। जी हाँ, hundred percent S R G B के साथ और 400 nits की इसकी स्क्रीन है जो आपको बेनिफिट देती है कोरल या फोटोशॉप जैसे वर्किंग में, बेसिकली जिसमें आपको कलर क्लैरिटी की जरूरत होती है। अगर आपकी कोई भी वर्किंग है जिसमें आपको 100% एक्यूरेसी की जरूरत है, जैसे ही आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है वैसा ही कलर आए, तो ये laptop आपके लिए परफेक्ट है। हाँ, इसमें आप देखेंगे तो डेडिकेटेड ग्राफिक्स नहीं है, लेकिन उसके अलावा भी कोरल फोटोशॉप पे आप काम कर सकते हैं। बहुत स्पीडली नहीं होता। देखिए डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड है तो आपके laptop पे ग्राफिक्स पे काम करने की स्पीड काफ़ी बढ़ जाती है। अगर मैं ये कहूँ laptop बाकी किसी भी वर्किंग के लिए सिर्फ और सिर्फ दो काम के अगर हम छोड़ दें इसमें कि आप कहें कि मैंने हाई एंडिंग जो डिज़ाइनिंग है वो करनी है, फोर के एडिटिंग जिसको हम कहते हैं, या गेमिंग करनी है हार्ड कोर गेमिंग्स जिसमें डेडिकेटेड ग्राफिक्स की जरूरत पड़ती है सोलह पचास एनवीडिया या थर्टी पचास थर्टी फिफ्टी की, उसके लिए ये laptop नहीं है। अगर आपने ये वर्किंग करनी है तो ये laptop बिल्कुल मत लीजिएगा, लेकिन उसके अलावा आपने कोई भी वर्किंग करनी हो खासतौर से 100% एक्यूरेसी के लिए, तो ये laptop आप ही के लिए बना है। बहुत कम laptop हैं जो मार्केट में आपको दिखेंगे इस कंपैरिजन के कि one T B S S D भी मिल रही है, आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन भी आपको मिल रहा है एच प्रोसेसर के साथ, और hundred percent S R G B भी मोस्टली हमें गेमिंग लैपटॉप्स के अंदर ये देखने को मिलता है। अगर आप बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो इसमें Windows 11 home single language आपको इसमें मिलता है लाइफ टाइम के लिए, और Microsoft Office 2021 home and student edition आपको इसमें लाइफ टाइम के लिए मिलता है। वारंटी की बात करेंगे तो one year premium care warranty के साथ lenovo आपको ये laptop देता है। अगर आपको वारंटी एक्सटेंड करानी हो तो टाइम टू टाइम आपको lenovo के स्टोर से ये ऑफर्स मिलती रहेगी और मिलती रहती है। और अगर आपको एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन भी लेनी हो तो आपको वो भी lenovo के एक्सक्लूसिव स्टोर पे मिल जाएगी या lenovo की वेबसाइट पे। और हाँ, मैं आपको हमेशा जैसे बताता हूँ, आपको यही कहूँगा, कभी भी आपको एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन या एक्सटेंडेड वारंटी अपग्रेड करनी नहीं हो तो हमेशा lenovo की ही लीजिएगा, या तो lenovo के एक्सक्लूसिव स्टोर से या lenovo की वेबसाइट पे या किसी और स्टोर से भी अगर आप ले रहे हैं तो भी हमेशा ध्यान रखिएगा लेते हुए सिर्फ lenovo की ही एक्सटेंडेड वारंटी होनी चाहिए, थर्ड पार्टी की नहीं, नहीं तो आपको प्रॉब्लम होगी और वारंटी आपको इजीली नहीं मिलेगी। और lenovo बहुत ही बहुत ही बेटर प्राइस के अंदर एक्सटेंडेड वारंटी प्रोवाइड कराता है। बात करेंगे laptop के प्राइस की तो laptop का प्राइस आपको मार्केट के अंदर 73 से 75,000 के बीच में मिल जाएगा। बहुत ज़्यादा कॉस्ट मेरे को ये laptop के लिए नहीं लगती, बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे lenovo ने इस laptop को लॉन्च किया है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा, पसंद आए हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अभी कोई भी पार्ट्स को हम कवर करना रह गए हैं तो हमें कमेंट सेक्शन पे वो जरूर बताइएगा। और जो दोस्त हमारे साथ नए जुड़े हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आगे भी जितने भी नए नए लैपटॉप्स लॉन्च होंगे हम हमेशा कोशिश करेंगे कि उसकी वीडियोस आपके पास तक सबसे पहले लेके आए। बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे ही हम laptop की वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो दोस्तों यहां तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में नए laptop के साथ। जय हिंद।